खूबसूरत चेहरों को राजनीति में देखना अब कोई आम बात तो नहीं है। ऐसा ही एक खूबसूरत महिला राजनीति के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। नवनीत कौर राणा, जो कि निर्दलीय विधायक रही हैं, वे बेहद खूबसूरत होने के साथ मॉडलिंग और अभिनय में भी अपना हाथ आजमा चुकी हैं। तीन जनवरी 1986 को मुंबई के पंजाबी परिवार में जन्मी नवनीत कौर ने तेलुगु फिल्मों से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। नवनीत ने बारहवीं के बाद ही पढ़ाई छोड़ दी थी और उन्होंने उसके बाद से मॉडलिंग शुरू कर दी थी। इस दौरान उन्होंने छह म्यूजिक एल्बम में भी काम किया। कन्नड़ भाषी फिल्म दर्शन में अभिनय कर फिल्मी दुनिया में नवनीत ने कदम रखा। इसके अलावा नवनीत ने तेलुगु फिल्म सीनू, वसंती, लक्ष्मी और भी कई फिल्मों में एक्टिंग की। 2005 में तेलुगु फिल्म चेतना, जगपति, गुड बॉय और 2008 में भूमा में भी नवनीत ने बतौर एक्ट्रेस काम किया। इसके अलावा नवनीत ने Malayalam film love in Singapore और पंजाबी फिल्म लड़ गए पैच में भी काम किया है। वो रियलिटी शो हुम्मा हुम्मा में भी बतौर कॉन्टेस्टेंट हिस्सा ले चुकी है। विधायक रवि राणा से शादी के बाद नवनीत ने अमरावती लोकसभा सीट से एनसीपी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन नवनीत को इस चुनाव में शिवसेना के हाथों हार का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद वे अपने पति के लिए ही प्रचार करती रहीं। इन सब के अलावा नवनीत विवादों में घिरी रहती हैं। नवनीत कौर राणा ने पुलिस में एक मामला दर्ज कराया था, जिसके अनुसार Facebook और व्हाट्सएप पर उनकी कुछ तस्वीरों से छेड़छाड़ कर उनकी बिना अनुमति के पोस्ट और शेयर किया गया है। इसे उन्होंने विरोधी दल की साजिश बताया था। नवनीत और रवि राणा दोनों ही योग के शौकीन हैं, इसी वजह से दोनों बाबा रामदेव के प्रशंसकों में से एक हैं। दोनों की पहली मुलाकात भी एक योगा कैंप में हुई थी, जिसके बाद इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए दोनों ने बाबा रामदेव से स्वीकृति लेकर 2011 में एक सामूहिक विवाह समारोह में शादी की। शादी के बाद नवनीत ने अपने फिल्मी करियर को अलविदा कह दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.